Hello friends, welcome back to the channel. Hope you all are doing great. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज एक मज़ेदार सी रेसिपी, ठीक है। मैं पहले से नहीं बताने वाली हूँ मैं क्या बना रही हूँ, आप देखते जाओ, लास्ट में आपको पता ही चल जाएगा। तो क्या होगा अगर हम सरसों के तेल को ना बहुत ज़्यादा गर्म कर देंगे, मतलब बहुत ज़्यादा गर्म कर देंगे, उसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले, साथ ही साथ उसमें डालेंगे हम बहुत सारा प्याज स्लाइस किया हुआ। प्याज को तो बहुत ही अच्छे से फ्राई कर लेना है और बाद में हम डालेंगे एक बढ़िया सा मसाला, जो क्या क्या उस मसाला में है वो आपको मैं थोड़ी देर में बताती हूँ, ठीक है। बहुत ही बढ़िया मसाला है, मतलब एकदम टेस्टी, कुछ मसाला नहीं चाहिए, बस यही मसाला डाल दो, काम बन जाएगा। उसी मसाले को अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि तेल ना निकल जाए। उसके बाद डालेंगे हम ये पिंक वाली ग्रेवी, ये भी बहुत ही बढ़िया मसाला है। चलिए अभी बता देती हूँ उसमें क्या है। तो इसमें है तीन टमाटर, दस बारह काजू और करीबन डेढ़ चम्मच के करीब मगज के बीज है, जो पहले से भिगोया हुआ था उसको मैंने पेस्ट बना लिया है। और साथ ही साथ इसमें डालेंगे बहुत सारे सूखे मसाले। सूखे मसाले तो आप अपने पसंद से डाल ही सकते हो, कुछ भी डाल दो यार, क्या फ़र्क पड़ता है। ग्रेवी तो बहुत ही बढ़िया बनेगी, मतलब आप उसी ग्रेवी में ही अपना खाना खा लोगे। इसके साथ आप चावल भी बना सकते हो, रोटी भी बना सकते हो, नान भी बना सकते हो, पराठा भी बना सकते हो, सब कुछ खा जाओगे यार इसके साथ। तो मैंने यहाँ पे डाला है हल्दी, नमक, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च और किचन किंग मसाला। आप चाहो तो और कुछ मसाला भी डाल सकते हो, कोई पाबंदी नहीं है। फिर उसको भी बहुत ही अच्छे से भूनना है, मतलब इतना भूनना है कि उसका सारा पानी को ना एकदम से मार देना है, बस तेल निकल जाए। उसके बाद फ्राई किए हुए vegetables को डालिए बहुत ज़्यादा। अब तक तो आपको पता चल ही गया होगा कि हम क्या बना रहे हैं। जी हाँ, हम बना रहे हैं बहुत ही स्पेशल जो नवरत्न की करी होती है ना, mix Veg जिसे बोलते हैं, बस वही बना रही हूँ। पहले से फ्राई किया हुआ बहुत सारे vegetables थे, गोभी थे, गाजर थे, कैप्सिकम, बीन्स, पनीर, मशरूम, आलू और भी बहुत कुछ आप डाल सकते हो अपनी पसंद से। उसको डाल के उसको पाँच से दस मिनट के धीमी आंच में पका लेना है। जैसे ही सब्जी और थोड़े से मसाले के साथ ब्लेंड हो जाए ना, उसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। थोड़ी सूखी लग रही है ना, थोड़ी ग्रेवी तो चाहिए होती है किसी भी चीज़ के लिए। तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी को ना हाथ में क्रश करके। उसके बाद हम इनको फिर से पकाएंगे कवर करके। और गर्म पानी पहले से बिठा के रखिएगा, गर्म पानी बहुत अच्छी लगती है सब्जी के साथ। तो कभी भी सब्जी में डालिए ना पानी तो गर्म पानी ही डालिए, उसमें से फ्लेवर क्या होता है ना बने रहते हैं, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। बस पानी डाल देना है, उसको अच्छे से फिर से खौला देना है, मतलब बॉयल आने तक पकाना है। बस बनके तैयार है हमारी mix Veg या नवरत्न की करी। इसके साथ गर्मा गर्म चावल मिल जाए या फुलके मिल जाए तो बात ही कुछ और है। नवरात्रि चल रही है, सबके घर में कुछ ना कुछ तो बन ही रहा है। ये प्याज लहसुन वाली है, कुछ लोग होते हैं जो प्याज लहसुन खाना प्रेफर करते हैं, उनके लिए रेसिपी बहुत ही अच्छी होने वाली है। और हाँ, लास्ट में भूलना नहीं है, बहुत सारा हरा धनिया डालना है, इसके बिना तो कोई भी सब्जी अधूरी ही लगती है। तो मैंने यहाँ पे डाला हुआ है बहुत सारी हरी धनिया बारीक काट के। बस वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिए और चैनल को subscribe किए बिना मत जाइए। चैनल को subscribe करिए और कमेंट करिए वीडियो कैसी लगी आपको। फिर मिलेंगे और एक नए वीडियो के साथ और एक नए रेसिपी के साथ। Take care, bye bye and enjoy. Happy Navratri to all.